सावनेर थाना अंतर्गत पाटन सावंगी से बाबुल खेड़ा शादी में जा रहे पिता पुत्र की बाइक को कोलार नदी के पुल पर चार पहिया वाहन ने टक्कर मारने की दुर्भाग्यपूर्ण घटना सामने आई है।
मृतकों के नाम प्रमोद शामराव चौधरी उम्र बावन वर्ष, पूर्वेश प्रमोद चौधरी उम्र अठारह वर्ष, पाटन सावंगी निवासी है। वाहन की टक्कर से बाइक सवार बाप बेटे की मौत ने सबका दिल दहला दिया। शादी में जाते समय दोनों पर काल ने आक्रमण कर दिया। हादसा रविवार रात करीब आठ बजे पाटन सावंगी बाबुलखेड़ा मार्ग पर हुआ। बाबुलखेड़ा रोड पर पाटन सावंगी की ओर से तेज गति से आ रही कार क्रमांक एम एच उनतीस टी नौ एक नौ एक ने पिता पुत्र के दोपहिया वाहन क्रमांक एम एच चालीस एम एक चार चार पाँच को पीछे से जोरदार टक्कर मार दी, जिससे मोटरसाइकिल कोलार नदी के पुलिया से करीब तीस फुट नीचे जा गिरी, जिससे पिता की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। वहीं लड़के की मौत nagpur के एक निजी अस्पताल में इलाज के दौरान हुई। जैसे इलाके के नागरिकों की नजर हादसे पर पड़ी तो वो मौके पर पहुंचे और पुलिस को हादसे की जानकारी दी। हादसे की जानकारी जैसे ही सामाजिक कार्यकर्ता हितेश बंसोड़ को मिली, वे मौके पर पहुंचे और घायलों को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पाटन सावंगी पहुंचाया। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लिया और शव को पोस्टमार्टम के लिए सावनेर अस्पताल भेज दिया गया। पुलिस ने दुर्घटना दर्ज कर ली है और पुलिस इंस्पेक्टर रविंद्र मानकर के मार्गदर्शन में महिला एपीआई मंगला मुकाशे आगे की जांच कर रही है, जबकि सावनेर सब डिविजनल के सब डिविजनल पुलिस अधिकारी अनिल मस्के ने घटनास्थल का दौरा किया और उचित कार्रवाई के आदेश दिए। INBCN NEWS के लिए सावनेर से किशोर ढूंढेले की रिपोर्ट।